स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल मॉम्स कुक बुक में। आइए आज dhaba style paneer tikka masala बनाते हैं। उसके लिए चाहिए हमें अदरक का टुकड़ा, आठ दस लहसुन की कलियाँ, तीन हरी मिर्च और थिक दही आधी कटोरी। ये प्याज है, जो एक प्याज है मैंने इस तरह से काट लिया है इसको। शिमला मिर्च, एक शिमला मिर्च जो इस तरह से काट लिया है। ये नींबू जिसे मैं आधा इस्तेमाल करूँगी। ये टमाटर कुछ इस तरह से काट लिया है। तो ये सारी सब्ज़ियाँ कटी हुई हैं। ये पनीर पनीर को इतने बड़े टुकड़े में काट लेना है। ऑलमोस्ट सारी सब्ज़ियाँ बराबर से कटी हुई है, साइजेस सबके एक जैसे हैं। ये मसालों में हमने लिया है सादा नमक स्वाद अनुसार, काला नमक आधा चम्मच और चाट मसाला है एक चम्मच, धनिया पाउडर है एक चम्मच, गरम मसाला आधा चम्मच, देगी मिर्च आधी चम्मच और हल्दी आधी चम्मच, कसूरी मेथी एक चम्मच। तो ये मसाले हैं। आइए अब ये अदरक लहसुन का एक दरदरा सा पेस्ट बना लेते हैं। दरदरा सा पेस्ट बनाना है इसका, कुछ इस तरह का। अब आइए मैरिनेशन तैयार करते हैं, मैरिनेट कर लेते हैं। ये अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया है, थिक दही आधी कटोरी डाल दी है। अदरक लहसुन का पेस्ट जो है एक चम्मच डाला है मैंने। और ये मसालों में धनिया पाउडर, गरम मसाला, देगी मिर्च, हल्दी पाउडर, सादा नमक, काला नमक, कसूरी मेथी सब मैंने डाल दिए, सारे सूखे मसाले। और सरसों का तेल डाल देना है, चार से पाँच चम्मच, कंजूसी नहीं करनी, dhaba style बना रहे। और ये मिक्स करना है अच्छे से। ये नींबू है, ये आधा नींबू मैं इसमें डाल रही हूँ। अच्छे से मिक्स कर लीजिए।
ये प्याज डाल दिया, शिमला मिर्च भी डाल दी है। अब इसे मिक्स करेंगे, अच्छे से मिक्स कर लीजिए। टमाटर भी डाल दिया है, इसे भी मिक्स कर लेंगे। अब ये पनीर के टुकड़ों को डाल लेते हैं और अच्छे से मिक्स करके ये इस तरह से मिक्स कर लिया है और इसे चार से पाँच मिनट रेस्ट होने देंगे। ये सीख है मेरे पास, इसमें कुछ इस तरह से लगा लेना है। एक पनीर, एक शिमला मिर्च, एक प्याज, एक टमाटर, एक पनीर, इस तरह से कुछ इस तरह का ऐसे लगा लीजिए। और उसके बाद चाहे तो आप ये, मैं तो डायरेक्ट गैस पे सेकूँगी, चूल्हे पे। आप चाहें तो इसको तवे पर भी सेक सकते हैं, थोड़ा सा बटर लगाकर इस तरह से सेक लेना है। बड़ी अच्छी खुशबू आ रही है, बहुत अच्छा कलर है। ये देखिए, कुछ इस तरह से निकालना है। दूसरा भी सेक लेते हैं। अगर आपको अच्छा लगे तो like और share करिएगा, channel को subscribe भी करिएगा, ताकि आने वाले टाइम में हमारी अच्छी वीडियो आपको और भी मिलता रहे। ये देखिए, बहुत अच्छी कलर आई है, खुशबू बहुत अच्छी है, सारा पक चुका है हमारा। ये देखिए, चूँकि ये गरम है तो इसको इसके साथ इसके साथ इससे निकालेंगे हम। ये टमाटर मसाला बना रही हूँ मैं। तीन टमाटर लिया है, एक काजू है थोड़ी सी, करीब आधी मुट्ठी। इसको बारीक सा पेस्ट बनाना है। ये प्याज तीन है मेरे पास कटे हुए छोटे टुकड़ों में। अदरक के का लच्छा बना लिया और मिर्ची कुछ इस तरह से। ये सूखे मसाले में धनिया आधा चम्मच, गरम मसाला आधा चम्मच, हल्दी पाउडर आधा चम्मच, देगी मिर्च आधा चम्मच, चाहे तो आप लाल मिर्च भी थोड़ी सी ले सकते हैं और अगर तीखा खाते हैं तो। और ये कसूरी मेथी। अब ये तेल कढ़ाई में डाल देते हैं, गरम हो चुका है। इसके अंदर प्याज डाल देते हैं और इसे गोल्डन ब्राउन होने तक पकाना है।
ये हाफ़ डन है इस टाइम पे अदरक लहसुन का पेस्ट एक चम्मच डाल देते हैं। और इसे अच्छे से पकाना है जब तक गोल्डन ब्राउन ना हो जाए और लहसुन का कच्चापन भी दूर हो जाएगा अच्छे से। तो देखिए अब हो चुका है ये। अब इसमें सारे सूखे मसाले को डाल देते हैं। अच्छे से मिला लीजिए। ये देखिए देखिए काफ़ी अच्छी खुशबू है और काफ़ी अच्छा कलर है। ये पेस्ट हमने टमाटर और काजू वाले जो काफ़ी बारीक पीसा था मैंने, बहुत स्मूथ सा पेस्ट बनाया था, उसको डाल दिया है और ढक के पका लेना है इसको थोड़ा। ये देखिए तेल मसालों मसालों को छोड़ चुका है। इसे थोड़ा सा और भुनेंगे। हो चुका है अब। अब इसमें आधी कटोरी पानी डाल देते हैं। अब इसके अंदर टिक्का ये डाल देते हैं। आप चाहें तो इसे तो इसे स्नैक्स के रूप में भी कर सकते हैं चटनी और प्याज के साथ। ये देखिए, मिक्स कर लेना है अच्छे से। काफ़ी अच्छी खुशबू आ रही है। आप इसे दो मिनट ढक के पका लीजिए। दो मिनट हो चुका है। बहुत अच्छी कलर आई है, बहुत अच्छी खुशबू है। आप इसे लच्छा पराठा, नान, चपाती के साथ खा सकते हैं। ये अदरक का लच्छा मैंने जो काटा था और हरी मिर्च, ये मिक्स कर देना है। इसमें धनिया की पत्ती भी डलती है, जो मेरे पास नहीं है, आप ज़रूर डालिएगा, उससे बड़ी अच्छी फ्लेवर आती है। ये देखिए, सर्व कर लिया है मैंने, काफ़ी अच्छी बनी है। इसको मैं नान के साथ परोसती हूँ, आप भी परोसिए। Thank you.